अस्सलाम वालेकुम जी, मेरा नाम डॉक्टर मोहम्मद अमार तुफैल है और आज हम जो चीज़ देखने वाले हैं वो है data visualization. Data visualization एक इतना ही इंपॉर्टेंट टॉपिक है जितना कि data science की रीढ़ की हड्डी। अब data visualization के अंदर हम क्या करते हैं, कौन-कौन सी चीज़ें होती हैं, कौन-कौन से प्लॉट्स बनाए जाते हैं और बहुत ही लेवल के प्लॉट्स बनाने के लिए आपको कौन से कोड्स यूज़ करने पड़ने हैं और डेटा को प्लॉट बनाने के बाद उनको इंटरप्रेट कैसे करना है। आज हम कुछ एग्जाम्पल्स देखने वाले हैं। Let's see, time waste किए बगैर हम स्टार्ट करते हैं। तो मेरी आपसे रिक्वेस्ट है कि स्टार्ट करने से पहले आप लोग अपनी नोटबुक ओपन कर लें, यानी कि लिखने के लिए। आप देखेंगे कि मेरे पास भी पेंसिल है और मैं भी लिख के आपको समझाने वाला हूँ, आप भी नोट कर लें। तो आज का लेक्चर बहुत ही इंपॉर्टेंट वाले वाला है। तैयार हैं आप? बहुत ही इंपॉर्टेंट होने वाला है। तैयार हैं आप? फिर मैं पूछ रहा हूँ, तैयार हैं आप? चलें कमेंट सेक्शन में बताएं ज़रा अगर आप तैयार हैं। स्टार्ट करें फिर, let's start. यहाँ पे सबसे पहले हम क्या करने वाले हैं वो देखते हैं। हमारे पास आज हमारा टॉपिक है data visualization. Data visualization करते वक्त आपको कुछ चीज़ों का ख्याल करना पड़ता है, मतलब कि आपके पास डेटा कैसा है, ठीक है, और डेटा को आपने प्लॉट किस तरीके से करना है, ठीक है, डेटा को विजुलाइज कैसे करवाना है। तो डेटा को विजुलाइज करवाने के लिए आपके पास कुछ टेक्निक्स होती हैं। वो टेक्निक्स कौन सी हैं पहले उनको देखते हैं। सबसे पहले आपको एक बात बता दूं कि डेटा को विजुलाइज करवाते हैं प्लॉट्स के ऊपर, और प्लॉट्स कुछ इस तरीके से बनते हैं, ठीक है। ये एक प्लॉट है। तो प्लॉट के कुछ तरीके होते हैं, इसे या प्लॉट कहते हैं या बहुत ज़्यादा लोग इसे बोलते हैं ग्राफ। तो हमारे पास यहाँ पे ये जो इसकी लाइन होती है इसको बोलते हैं एक्स एक्सिस, ठीक हो गया जी, एक्स एक्सिस इसे बोलते हैं, और ये जो है इसे बोलते हैं वाई एक्सिस। अब एक्स एक्सिस और वाई एक्सिस कैसे काम करते हैं उसके बारे में हम देखते हैं। एक्स एक्सिस के ऊपर आप लोग कुछ पॉइंट्स जो हैं वो लेके आते हैं। फॉर एग्जांपल यहाँ पे मैंने एक पॉइंट लगाया, यहाँ पे लगाया, यहाँ पे लगाया, यहाँ पे लगाया, यहाँ पे लगाया। अब इन पॉइंट्स को कैसे हम बनाते हैं, एक्स एक्सिस के ऊपर एक स्केल होता है और वाई एक्सिस के ऊपर, ये मैं वाई एक्सिस पे बना रहा हूँ, ये एक्स एक्सिस के ऊपर बना रहा हूँ, ठीक है। यहाँ पे zero one two three four five six seven one zero, sorry ये ज़ीरो यहाँ पे नहीं आएगा, मैं इसको दोबारा से बनाता हूँ। जस्ट यहाँ पे ज़ीरो होता है, one two three four five six seven eight, ये एट पॉइंट यहाँ पे आ गया, ज़ीरो यहाँ पे, one two three four five six seven और ये एट। अब एक्स और वाई एक्सिस कैसे बनते हैं, ये कोऑर्डिनेट से बनते हैं। कौन से कोऑर्डिनेट्स? जब भी आप कोई भी पॉइंट लगाते हैं ये दो चीज़ों से मिलके बनता है, एक्स कॉमा वाई। अगर एक्स की वैल्यू तीन हो और y की वैल्यू चार हो तो ये कहाँ पे पॉइंट आएगा वो हम देखते हैं। हम यहाँ पे ये पॉइंट लगाने से पहले यहाँ पे देखते हैं कि तीन x की वैल्यू है हमारे पास, अगर आप गौर करें तो x की वैल्यू तीन है और y की वैल्यू चार है। मैं यहाँ से x की वैल्यू पे आऊँगा, ज़ीरो वन टू थ्री, ये आ गई x की वैल्यू और y की वैल्यू चार है। यहाँ से y की वैल्यू आती है ये चार, तो तीन और चार जहाँ पे मिल रहे हैं वहाँ पे मैं ये वाला पॉइंट लगा दूंगा, ठीक है। तो इस तरीके से हम डेटा को प्लॉट करते हैं, ठीक है। X की वैल्यू और y की वैल्यू लगा के, x क्या है, x axis पे जो आप ड्रॉ करते हैं, y क्या है जो y axis पे ड्रॉ करते हैं, ठीक हो गया। X और y axis पे ड्रॉ करते वक्त आपको कुछ चीज़ों का ख्याल भी करना पड़ता है, वो कौन सी चीज़ें हैं वो मैं आपको बताने वाला हूँ। फॉर एग्जाम्पल x आपके पास है वेट, ठीक है, और y आपके पास है हाइट, ठीक है। मैं कहता हूं जिसका वेट ज़्यादा है उसकी हाइट भी ज़्यादा है, ठीक है। तो आप इस तरीके से इस एग्जाम्पल को देख सकते हैं। अगर मैं वेट की जगह पे और हाइट की जगह पे कुछ और दूं तो आपको बहुत अच्छे तरीके से समझ आ जाएगी। फॉर एग्जाम्पल मैं यहाँ पे x is equal to करता हूँ food and y is equal to करता हूँ, क्या करते हैं जनाब यहाँ पे, वेट। अब हम देखते हैं फूड और वेट का आपस में क्या लिंक है, ठीक है। मैंने पांच लोगों से उनकी राय ली कि फूड कितना खाते हैं और कितना वेट होता है, ठीक है। तो यहाँ पे हम उस चीज़ को देखते हैं कि फूड खाने से ज़्यादा वेट होता है कि नहीं होता। तो हम यहाँ पे फूड का यूनिट रख लेते हैं ग्राम्स, ठीक है, और वेट का यूनिट रख लेते हैं किलोग्राम। यानी कि फूड खाने से क्या वेट पे कोई असर होता है। अब हम इसको प्लॉट करने वाले हैं। मेरे पास यहाँ पे फूड है और यहाँ पे वेट आ गया। तो जब भी हम डाटा कलेक्ट करते हैं, मैं अगर आप में से पांच लोगों को पूछूं कि मुझे बताएं आपने खाना कितने ग्राम खाया, कोई कहेगा थ्री पॉइंट फाइव ग्राम, कोई कहेगा दस ग्राम, कोई कहेगा मैंने पच्चीस ग्राम खाया, कोई कहेगा चालीस खाया। अगर वेट की बात करें तो आपका वेट होना चाहिए सिक्सटी, सेवेंटी, सेवेंटी फाइव और एटी के करीब, ये आपका वेट है। अब इसको ड्रॉ करना है ना आपने, जब एक्स और वाई पे ड्रॉ करना है, क्योंकि फूड को हमने एक्स बोला है और इसको वाई बोला है, तो यहाँ पे आएगा फूड इन ग्राम्स और यहाँ पे आएगा वेट। मैं इसको शॉर्ट फॉर्म में लिख लेता हूँ, ये किलोग्राम के अंदर है। अब यहाँ पे आपके आते हैं टिक मार्क्स, यानी कि एक्स एक्सिस की वैल्यूज। जो यहाँ पे ये जो मैंने लगाए हैं इसे बोलते हैं टिक मार्क, और यहाँ पे जो वैल्यू होती है दस, पंद्रह, बीस, पच्चीस, तीस और चालीस, ये इसकी एक्स एक्सिस की स्केल होती है, एक्स एक्सिस का स्केल, ठीक है। अब यहाँ पे एक्स एक्सिस का स्केल और वैल्यूज आपको पता चल गई। अब अगर मैं आपको कहूँ कि वाई एक्सिस पे जाएं तो मैं यहाँ पे करूँगा जनाबे वाला, यहाँ पे करता हूँ बीस, चालीस, साठ, अस्सी, सौ, एक सौ बीस, ठीक है। अब हमने ड्रॉ करनी है अपनी वैल्यूज़, तो कैसे ड्रॉ करेंगे? तीन इशारिया पाँच से साठ पे जाएगा। अभी तीन इशारिया पाँच को यहाँ पे आएगा, ठीक है। अभी तीन इशारिया पाँच और साठ, ये साठ है और ये तीन इशारिया पाँच, तो मैंने यहाँ पे एक पॉइंट लगा दिया। आप ये देखें कि ये पॉइंट ऐसे लगा हुआ है, तो आपने ये लाइंस नहीं लगानी होती, आपने सिर्फ पॉइंट लगाने होते हैं। दस और सत्तर, तो ये दस है और यहाँ पे सत्तर आता है। पच्चीस और पचहत्तर, मैं यहाँ पे जाता हूँ पच्चीस पे, ठीक है, और यहाँ पे मैं गया पचहत्तर पे, ठीक है। और फिर आता है चालीस और अस्सी, मैं यहाँ पे चालीस पे जाता हूँ और ये अस्सी पे आ गया तकरीबन, ठीक है, पचहत्तर यहाँ पे। तो आप चेक करें कि यहाँ पे हमने प्लॉट कर दिया फूड और वेट को। यही सारी data visualization है। आप डेटा को बाकायदा एक्स एक्सिस और वाई एक्सिस के ऊपर प्लॉट करते हैं, data visualization इसे ही बोला जाता है। अब आगे देखते हैं जनाबे वाला, हमने हमारे पास आ गया जनाब फूड की टाइप और यहाँ पे हम ले लेते हैं वेट। हम एक अंदाज़ा लगाने वाले हैं कि क्या होता है फूड की टाइप से। अगर हम खाते हैं बिरयानी तो आपका वेट कितना है? आपका वेट है चालीस किलो, मतलब सुबह बिरयानी आपने खाई है। अगर आपने दूसरे दिन खाए हैं पराठे तो आपका वेट हो गया पचास किलो, ठीक है। जस्ट इमेजिन, मैं आपको सिर्फ एग्जांपल दे रहा हूँ। अगर तीसरे दिन आपने खाई हैं दही बड़े तो आपका वेट हो गया साठ। अब इन तीनों को कैसे प्लॉट करना है? इनको भी वैसे ही प्लॉट करना है। आपने पहले यहाँ पे जो वैल्यू ली थी वो थी न्यूमेरिक, लेकिन अब हम फूड जो है वो कैटेगरीज में लेंगे। तीन कैटेगरीज हैं, एक, दो और तीन। यहाँ पे हमारे पास है जी वाई एक्सिस, वो है हमारा वेट, ठीक है। अब यहाँ पे फूड की पहली आइटम है बिरयानी, फिर है जनाब पराठे, फिर तीसरी है दही बड़े। अब बिरयानी के ऊपर जब हमने ड्रॉ करना है चालीस तक जाना है, तो अगर ये हमारे पास बीस, चालीस, साठ और अस्सी का और सौ का स्केल है तो आप क्या करेंगे, बिरयानी से यहाँ पे चालीस तक ऐसे लाइन लगा देंगे। इसको बोलते हैं बार, ठीक है। इसको शेड कर देते हैं। फिर फिर आगे देखते हैं जनाब पराठे जो खाए हैं इसका पचास तक जाता है, तो ये पचास तक यहाँ पे ऐसे बार बन जाएगी, ठीक है। अगर आप कहते हैं दही बड़े साठ तक जा रहा है तो आप यहाँ पे इसको ऐसे ले जाएंगे। तो जो पहला प्लॉट था हमारा, इसको बोलते हैं स्कैटर प्लॉट।
ठीक है, या सिंपल पॉइंट प्लॉट, लेकिन आप स्कैटर प्लॉट इसको बोलेंगे। अब ये जो है ये हमारा है बार प्लॉट, ठीक है। दो किस्म की प्लॉट की टाइप्स हमने पढ़ ली हैं, स्कैटर एंड बार प्लॉट, ठीक है। फिर एक इस तरीके से प्लॉट आता है, मैं आपको वो भी बना के दिखाता हूँ। यहाँ पे ऐसे एक बॉक्स होता है और इस तरीके से होता है, ठीक है, बॉक्स एंड दिस वन, इसको लिटरली बोलते हैं बॉक्स प्लॉट, ठीक है। फिर एक प्लॉट और होता है कुछ इस तरीके से, और आप यहाँ पे इस तरीके से लाइन ड्रॉ करते हैं, ठीक है, उसको बोलते हैं लाइन प्लॉट। अगर आप यहाँ पे लाइन और स्कैटर प्लॉट को इकट्ठा करना चाहें वो भी आप कर सकते हैं। वो कैसे करते हैं, आप यहाँ पे पॉइंट्स लगाते हैं जैसे स्कैटर प्लॉट्स में लगाए थे, ठीक है, और उसके ऊपर ट्रेंड लाइन अगर बना देते हैं लाइक दिस, तो इसको भी स्कैटर प्लॉट और लाइन प्लॉट का कॉम्बिनेशन बोलते हैं। ठीक हो गया, प्लॉट की समझ आ रही है। फिर हमारे पास होता है और भी एक किस्म का प्लॉट, बार प्लॉट हमने देख लिया, लाइन प्लॉट देख लिया, स्कैटर प्लॉट देख लिया। अब हमारे पास और कौन सा प्लॉट आता है, आप मुझे बता सकते हैं? हिस्टोग्राम आता है। हिस्टोग्राम क्या होता है? इस तरीके से आपके पास हर डेटा पॉइंट का कुछ सीढ़ियां सी बन जाती हैं, ठीक है, इसको हिस्टोग्राम बोलते हैं। हिस्टोग्राम क्या होता है ये हम बाद में देखेंगे। फिर हम डाटा की डिस्ट्रीब्यूशन चेक करने के लिए इस तरीके से बेल कर्व बनाते हैं, ठीक है। ये होता है डाटा की नॉर्मेलिटी चेक करने के लिए, नॉर्मल डिस्ट्रीब्यूशन के लिए, ठीक है। बेल कर्व इसे बोल देते हैं। अगर ये बनती है तो नहीं बनती, इसको हम देखेंगे। ये हिस्टो प्लॉट के ऊपर बेसिकली ज़्यादातर बनाया जाता है। कैसे बनाया जाता है? लाइक ये हमारे पास लाइन है, इसके ऊपर अगर मैं ऐसे बेल बनाना चाहूँ तो ये हमारे पास हिस्टोग्राम की ही आगे टाइप है। तो इस तरीके से हम और भी बहुत ज़्यादा प्लॉट्स हैं जो बना सकते हैं। अगर मैं आपको कहूँ कि पाकिस्तान का नक्शा कुछ इस तरीके से है, ठीक है, ये मैंने सिर्फ आइडिया दिया है, और यहाँ पे कितनी गंदम होगी है, यहाँ पे कितनी होगी है, यहाँ पे कि-, यहाँ, यहाँ पे, यहाँ पे, यहाँ पे, तो इसको मैप्स बोलते हैं, ठीक है। ज़ाहिर बात है आपने गूगल मैप भी देखा है तो मैप के अंदर भी हमारी प्लॉटिंग होती है। तो इस तरीके से आप प्लॉटिंग करते हैं। इसके बाद आगे हमारे पास एक और किस्म का प्लॉट होता है, वो हम देखते हैं। मैं अगर कहूँ कि यहाँ पे एक बार बन गई है, इसके बाद इसके ऊपर दूसरी बार बने, फिर इसके ऊपर हमारी तीसरी कलर वाली बार बने, ठीक है, तो इसी तरीके से यहाँ पे एक बार बने, इसके ऊपर दूसरी बने, इसके ऊपर तीसरी बने, डिफरेंट कलर्स की, तो इसे स्टैक्ड बार चार्ट कहते हैं, बार प्लॉट, ठीक है। स्टैक्ड यानी कि तहें लगी हुई हैं, तह वाली बिरयानी नहीं होती जैसे, ये सेम उसी तरीके से यहाँ पे स्टैक्ड बार प्लॉट है। फिर अगर आप एक दायरा बनाएं, फॉर एग्जांपल ये दायरा मैंने बनाया, ठीक है, अब इसके अंदर हम डिफरेंट किस्म के चंक्स रख देते हैं कि ये जो चंक है जनाबे वाला ये फलां चीज़ का है, और ये जो दूसरे वाला चंक है लाइक दिस वन ये डिफरेंट चीज़ का है, और ये तीसरे वाला चंक जो है जनाबे वाला ये है फलां चीज़ का, और ये एंड पे और है। मतलब ये पच्चीस परसेंट, पच्चीस परसेंट, पच्चीस परसेंट और पच्चीस परसेंट ये डिफरेंट है। मतलब एक चीज़ को चार हिस्सों में डिवाइड कर दिया या डिफरेंट हिस्सों में डिवाइड कर दिया, इसको बोलते हैं पाई चार्ट, ठीक है। पाई चार्ट क्या होता है? पाई चार्ट आपको परसेंटेज बताता है कि पूरी तादाद के अंदर डिफरेंट किस्म की वैल्यूएशन किसी चीज़ की कितनी है। तो पाई चार्ट भी ऐसे ही इंपॉर्टेंट है जैसे मैंने आपको बताया, और बाकी जो प्लॉट्स हैं वो भी इसी तरीके से इंपॉर्टेंट हैं। अब एक और प्लॉट आता है, मैं ज़्यादा नहीं आपको बताने वाला, उसकी रीज़न ये है कि हम बार में बाद में बार बार देखने वाले हैं कि कौन सी चीज़ें यहाँ पे हमारे पास एक्स्ट्रा आती हैं। अगर आप इस तरह से डिफरेंट खानों के अंदर, ठीक है, इस तरीके से ड्रॉ करें कोई चीज़ लाइक दिस, तो इसके अंदर हर एक के अंदर आपके पास डिफरेंट किस्म का हिस्टोग्राम हो या बार प्लॉट हो, ठीक है, या बेल कर्व हो, इसको पेयर प्लॉट बोलते हैं। ये भी हम देखने वाले हैं। तो इस तरह आप प्लॉटिंग करते हैं डेटा की। मैं आपको एक मिसाल देता हूँ यहाँ पे, आपको याद होगा बचपन के अन-, बचपन में आप लोग क्या करते थे, यहाँ पे एक ऐसे फट्टा होता था कैनवस टाइप, और उस कैनवस के ऊपर लगे होते थे गुब्बारे, ठीक है, डिफरेंट कलर के गुब्बारे लगे होते थे, और आपको एक वो क्या उसे बोलते हैं गन सी दी जाती थी जिसके थ्रू आप क्या करते थे, इन गुब्बारों को फोड़ते थे, ठीक है। और आप यही समझ लें कि जो उसके अंदर शर्रे थे, शर्रे जो थे वो जो हैं वो आपके डेटा पॉइंट्स हैं, ठीक है। शर्रे मतलब ये जो गोलियां थी ये डेटा पॉइंट्स हैं, और ये जो है बोर्ड ये आपका कैनवस है, कैनवस, और ये वाली लाइन और ये वाली लाइन आपके एक्सिस हैं, ठीक है, एक्सिस, डेटा पॉइंट, कैनवस और एक्सिस। फिर उसके बाद आपका टेक्स्ट, टेक्स्ट के बाद आपकी इंफॉर्मेशन। ये पांच चीज़ें जो हैं ये ली, मतलब मोस्ट इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं जब भी आपने कोई प्लॉट बनाना है, ठीक है। कैसे कैसे आप बना सकते हैं, फॉर एग्जांपल आपके पास ये कैनवस सबसे पहले होना चाहिए जिस पे एक्स एक्सिस और वाई एक्सिस लगे हैं। फिर आपके पास ज़ाहिर बात है जो डेटा पॉइंट्स मैंने आपको बताए वो होंगे, दूसरी चीज़। तीसरी चीज़ आपकी इंफॉर्मेशन यानी कि डेटा पॉइंट्स की वैल्यूज़ एंड एक्स एक्सिस और वाई एक्सिस पे आप जो भी लेके आ रहे हैं वो सब कुछ, ठीक है। चौथी चीज़ मैंने आपको बताई थी कि आप इसको एनोटेट कैसे करते हैं। अगर डिफरेंट कलर्स के हैं तो आपने बताना है कि ये रेड कलर, सॉरी, ये रेड कलर किस चीज़ को डिनोट करता है और ब्लू किसको करता है, ठीक है। Red is equal to for example weight, ठीक है, वाई, और फिर जो blue is equal to something else, ठीक है। तो आप इस तरीके से इंफॉर्मेशन देते हैं। तो ये सारी चीज़ें मिलके आपको एक प्लॉट देती हैं। अब इस प्लॉट को पाइथन के अंदर कैसे ड्रा करना है हम इसे अगली वीडियो में देखने वाले हैं। ठीक हो गया, तैयार हैं? चलें देखते हैं फिर।